नमस्कार गईकाल सांजना पांच वागया थी आज सांजना पांच वागया तलेके 24 कल्लाक मा कोविड 2019 ना जे केसिस छे एमा गुजरात मा कुल 309 390 पॉजिटिव केसिस नवा आइडेंटिफाय करवा मावया छे आजे आ 24 कल्लाक दर्म्यान सारवार लेती वक्ते तेर एवा लोको छे के जमने कोरोना ना संक्रमन थी एमनू मृत्यु थायू छे अग्यार एवा लोको छे के जमने पहले थी अन्य गंभीर बीमारी हती अंडरलाइंग इल्नेस जेने आपने को मॉर्बिड कंडिशन कहिए एमने पन कोरोना ना संक्रमन थावा थी एमनू पन दुखाद अफसान थायू छे आजे 163 जेतला लोको साजा थायने ट्रीटमेंट लहीने बिलकुल सक्सेस्फुली डिस्चार्ज थाय गया छे एटले आ एक बाउज सारा समाचार छे अने एनी लीधे टोटल हवे आपना त्यांजे डिस्चार्ज थायने साजा थायने घरे गया छे ए संख्या अधार सो ब पड़ जेमने ट्रीटमेंट लीधी कोवेट सामे लड़ी ने सक्सेस्फुली जीती ने पाछा घरे साजा थायने गया छे आजे बीजी एक बहु अगतिनी बाबत आपना त्यां जे मृत्यूना दर छे एमा सरकार इच्छे चे आने चिंता करे छे के हजी बिलकुल एक-एक केस मा आपने कई रीते घटाडों करी शक्ये डेथ समा अने इना माते अमनाज गईकाले मानिय सीम साभे आपना यूनियन मानिय होम मिनिस्टर मानिय अमिच शा साब ने रिक्वेस्ट कर यू हतू एक दिल्ली थी एक टॉप कॉलिटी ना जे आ कोविड नू अनुभव धरा निशनातो तजगनों नी टीम ने मोखले अने भारत मा सर्वस्रेष्ट जे टीम कई शकाए एवा एम्स ना डारेक्टर डॉक्टर अंदीब गुलेरिया अने इमनी साथे कोविड ना जे एक्स्क्लूजिव होस्पितल्स मा जे मने अद्भूत काम करियू छे एवा जे मना साथी कोलीग डॉक्टर मनीश सुलेजा एब बनने आजे रातना एक स्पेशल इंडियन एर फोर्स ना फ्लाइट थी आवी रहा छे गुजरात आवती काले नौ आगया थी आपनी सिविल हॉस्पितल इटले जेनी अंदर मेडिसिटी कैंपस की जेनी अंदर कोविड आपनी स्पेशल एक्स्क्लूजिव कोविड हॉस्पितल बनी जे एनी मुलाकाते जशे अने एना बाद जे आपनी स्वीप हॉस्पितल जे एनी पन मुलाकाते जशे अने त्यार बाद एलोको आखो ते आवती काले त्याना जेतला निशना तो छे आपना हॉस्पितल नी अंदर ज तो आपने आधारे आपने आधारे आपने वी केन एंशूर के हजी काईक नानी मोटी तुरूटी रही जती होई तो ये बद्धी दिशामा आपने प्रयास करी शक्ये आजे रिकावरी नी वात करी आजे आपने रिकावरी नी वात करी आज थी लगबग थोड़ाक समय पहला भीसेख दिवस पहला आपने जोई है तो आधार मी एप्रिल ना रोज तरानू जेतला लोको त्यार सुधी डिस्चार्ज थेया हता अने आजनी टोटल आपने डेटा लए तो 1872 अधार सो बहुततर जेतला लोको डिस्चार्ज थेयने साजा थेया चेटले जे बेसनी सामे जे रिकावरी नू रेट छे इमा जो ये तो बहुझ एक जबरदस्त सुधारो थेयो छे 374 परसेंट त्रण्सो चुमोतेर टका जेतलू आमा सुधारो थेयो छे अने उत्रोत्तर आवनार दिवसों मा घणी बधी रिकावरी आपड़ा त्यां एटले आब द्धा एवा केसिस छे कि कोविद ना पॉजिटिव टेस्ट हेया छे जे लोको ट्रीटमेंट लेहने साजा थेयने पाचा घरे जाये छे आ एक प्रक्रिया खूब एक पॉजिटिव व चे लोको पन आपड़ा जे आपड़ी कोविद होस्पिटल सिविल होस्पिटल मा बनावा मा आवी चे एनी अंदर ते एमना तरफ थी पन जे पन सजेस्टन्स चे सुझाव चे इन्पूट्स चे ए मेडवाना हेतू थी चे लला थोड़ाक दिवसो थी सरकार मा आपड़ा म मुख्यमंत्री श्री वेजे रूपानी साब ना प्रयासो थी आ शक्य बन्यू छे अने एना उपक्रमे अवे रोजे रोजे रोज एमना निशना तो आपड़ा त्या होस्पिटल मा आवे चे राउंज ले छे अलग-अलग वार्ड्स मा जेहिने पेशंस ने मले छे इमनी बदी ट्रीटमेंट का गेरा पंड जुए छे दाखला तरी के आजे आपड़ा सिवल नी जे टीम छे आपड़ी अपड़ा मेडिसिटी ना जे सीनियमोस डॉक्टर्स छे दॉक्टर कमलेश उपाधियाए दॉक्टर तृपाथी दॉक्टर राजेश सोलंकी बद्धा साथे इमने मीटिंग्स पंड करी अने अक्चुली आजे जे राउंड्स माँ पढ़ाता अनस्तीजिया ना डॉक्टर भारगव, डॉक्टर रीमा, डॉक्टर भावना बेन इबद्धा सवार ना अने बपोर ना राउंड्स माँ जता होय छे एज रीते जे मेडिसन फाकल्टी ना डॉक्टर शिवानी, डॉक्टर चित्रले का वोरा अने पची डॉक्टर राकेश जोशी जे पीडियाट्रिक सर्जरी ना निशनाच छे अने डॉक्टर गजर, डॉक्टर मोधी आखी टीम त्या राउंड्स बिलकुल रेगुलरी लई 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 जे आपधा निशनातों नी उपस्तती मां ट्राय करवा मां आवियू अलग-अलग इमना जे मापदंडो छे परामीटर प्रोटोकॉल्स जोईने तो ए लोको मां शिफ्ट करीने रूम एयर पर लई आवा माटे नी पन एक प्राथमिक सफलता मडी छे अने आ रीते उत्रोत रोजना आबधा टीम्स जे बहुझ सक्सेस्फुल दॉक्टर्स फ्रम प्राइवेट सेक्टर अलसो ए लोको पन कोलाबरेट करे चे आप जानों छो ए रीते चेला पिस्तालिस दिवस थी आपना ते आपनी टीम्स दिवस रात काम करी रही चे अने आ रीते समाज माजे प्र अगिश्थ था करिकुश्ट की आसे प्रदीर चेने रही चेला अंपले बती स्विस्ट कीरा उम्स很 इल यहाश्ग्या टो के मकेश्ट अच्छन है पुरने एक बहुच पवित्र भावना थी, आपवानू आलोकोए पण एक संकल्प पन करियू छे, अने अमलीकरण शरू थयू छे, जे आपड़ा माटे एक खूप सारी सिद्धी केवाई, कि गुजरात मा आ रीते एक सारा प्रयासो, बध्धाना एक संयूप तरीते सहियारा प्रयासो थी थाई रहा छे, आजे एज रीते आपड़ा माननिया मुख्यमंत्री श्री विजयरूपानी साहब, एमना अध्यक्षपणा माँ जे आपड़ी कोर कमिटी, हाई पावर्ड कोर कमिटी नी नीटिंग थाई एनी अंदर, एक भीजो पन अगत्यानू निर्णे ल जे जेटला मेडिकल, पारामेडिकल लोकों ने अलग-अलग कामगीरी लिबॉरेटरी नी अंदर, कोविड वार्ड नी अंदर, अने शर्वेलंस नी अंदर पन थतु हॉय चे वा डॉक्टर्स थी माडी ने पारामेडिकल्स अने क्लास फोर ना लोको सुधी एक इंसेंटि जे थी के लोकों जे काम करी रहा चे इमने हजी जो के आ रकम अगत्य नी न थी पन वधारे इंपोर्टन जे स्पिरिट थी जे भावना थी काम करे चे पन छता आ एक इंसेंटिव थी हजी पन एमनी जे एक डेडिकेशन चे कमिट्मेंट चे मा हजी एक सारो खूब मोटो शके अने एरी ते 25,000 रुपया, 15,000 रुपया, 10,000 रुपया एरी ते अलग अलग काटेगरीज माटे इंसेंटिव नी रकम पन नकी करवा मा आवी चे जे अतियारे प्रेस रिलीज ना वकते एनी डीटेल्स पन केवा मा आवशे अतियार सुधी गुजरात में जे कुल पॉजिटिव कोरोना ना जे पेशन्स छे 7,403, 7,403 ठया छे अने आजे जे कुल अक्टिव पेशन्स छे ए माथी 5,056,056 एवा पेशन्स छे जे बिल्कुल स्टेबल छे अत्वा बाइपाप, ओक्सिजन पर छे, रुमेर पर छे अने 26 एवा पेशन्स छे के जे क्रिटिकल छे अने वेंटिलेटरी केर पर छे, जे हम कहवा हमा आवियो, आज सुधी 1,872 एटले 1,872 एवा लोको छे के जे लोको ए कोरोना साथे इमनी जारे ट्रीटमेंट चिकीच सा चालती है ती, इमने खूप सारी लड़तापी ने, व सफलता पूर्वक लड़ी ने जीती ने हवे डिस्चाज थाई ने घरे पाचा गया छे, अत्यार सुधी ना जे कुल टेस्ट्स आपड़ा तेया थाया छे, एक लाख 5,387 एटले आपड़े कुल कोरोना ना टेस्ट्स करया, आज इटले 5 वा गया सुधी ना 24 लाख मा चार आजे बीजी एक अगत्यनी वात एपण कैवानी छे, कि जे आपड़ा राजसरकार ना खूब उम्दा प्रयासो थी, रोजे रोज एमा 34 कल्लाक अट दी हाइस्ट लेवल, आना माटे डेडिकेटेद मीटिंग्स पन लेवाय छे, आने आखो दिवस, अलग अलग रीते कोरो त्रीसमी थी में छटी में आ अरसाना पीरियड मा जे राज्यो मां सव थी वधारे इंक्रीस थायू छे, कोरोनाना केसुज मां, स्टेट्स with the highest percentage of increase in कोरोना केसुज एजे छे, एनी अंदर, अलग अलग बीजा राज्यो जेम के पंजाब मां बस सो सतर पॉइंट बानू टक अच्ठी से थायू ना के अंदर, अगार स्टमिल नाधू मां पण 107 प्तिशात, वेस्ट बेंगल मां पण बानू टका जेतलू इंक्रीस थे, हर्यानामा र, 5,35 टका इंक्रीस ए, महराष्ट्रह मां ओगण साइट टका इंक्रीस थे, अब बद्धा अप्ड़ा गुजरात सरकार ना प्रयास हो थी, आपड़ा हेल्थ वर्कर्ज ना प्रयास हो थी, अलग-अलग जिल्लाओं मां कलेक्टर्स, वाइवटी तंत्र त्याना हेल्थ स्टाफ अने जे बदा सीनियर, सेकरेटरी, सीनियर अधिक, मुख्य सचिफ श्री ओबत्था सरकार ना संयूगत प्रयास हो थी, जे आपड़े जोईये, तो गुजरात आ टॉप फाइव स्टेट्स मां बिलकुल ना थी, अने आपड़ा तियां, आ नंबर ओफ केसुज मां ग्रोथ, एमां थोडूग डिकलाइन थयू छे, एटले ए 50.7% जे टलूज ग्रोथ छे, एटले आपड़े आरीते जे डबलिंग रेट जे कैवाई छे, एक खूब ज अगत्यनू एक मापदन छे, कि किटला दिवस मां आपड़ा तियां जे केसुज छे, एनू अंक बमनू थाए, डबलिंग थाए, एपण हवे आपड़ा तियां बार दिवस नू थायू छे, अने हजी आपड़े आशाराखिया छे के आखी टीम जे रिते काम करी रही छे, आबधा केसुज मां पण हजी उत्रोतर सुधारा थाशे, आजे छेले वी अलसो हाफ थ्री वरी सारा साफल या गाथाओ पण छे, आबधा जामनगर थी आवया छे, आपणी जामनगर नी गुरु गोविन सेंग हॉस्पिटल जामनगर माँ खास करी ने त्यानी आखी जे टीम्स छे, एमनी एक पहल द्वारा त्याना खास करी ने डॉक्टर मॉलिक शाहा छे, इमना नेतरत्व हेटर, एमने खास करी ने लोकली ज एक परसनल प्रोटेक्शन एक्विपमेंटु किट तयार करियो छे, जेनू नाम एलोको एक कवच आपियो छे, औने एनी अंदर आमा जीनवट भर येमनी पासे बदी माईती चे, कोविड हॉस्पिटल ना निशनातो द्वारा एने ध्यान मा राखी ने आकिट बनावी छे, आकिट पहरवामा औने उतारवामा जेने डॉनिंग औने डॉफिंग कईये छे, एमा पण खूप सरण औने जड़पी छे, औने सुरक्षाना मापदंडों मा पण एमा खास-खास ख्याल राखवाम आवियो छे, अने आएक मात्र सेवा की उदेश थी बनावामा आवियो छे, तले नी कीमत पण एमा बहुज ओची कीमत या थाई शकी छे, अने आजी स्थानिक निर्मान हुआ थी जड़पती पण प्रात थाई शके, इतले घणा बधा राजियो मा जारे PPE किट्स माटे खूप कटो कटी छे, मरता ज नथी, विदेशों मा पण, घणा देशों मा, इवन सो कॉल्ड विकसित देशों मा त्यारे PPE किट्स नथी मरता त्यारे, आएक खूप-खूप मोटीवाच छे, कि आपड़ा डॉक्टर्स ने आवी एक सेवा औने पोते एक जवाबदारी अदा करवाना मात्र भाव थी नए, पड़े एक सामाजे क्रोन इना थी पोताना बियॉंड द कॉल अफ ड्यूटी, जहने इमने आवी एक प्रयास करी छे, एक खरे-खर बिरदावा जे वीवाच एज रीते, जीजी हॉस्पिटल जामनगर द्वारा एमनी जे माइक्रोबायोलोजी लाब माँ जे आपने हांड सानिटाइजर छे, ए पन लगबग 1250 जेतला लिटर्स त्याहां एमने एनी उत्पाधन पन करी छे, एक आना थी साफ एक बात निकली आवे छे, कि आपड़ा संस्थाओ, एमना बद्धाना पन प्रयासो थी घणी बदी आवी पहलो करवा मावी रही छे, जेना लिधे आपने एक एहसास थाए कि मानवता प्रते बद्धाने लागे छे कि आपने पन काईक न काईके मां उमेरो करिये, जामनगर नीज बात करिये, तो जे ट्रिपल ले डोनेशन मालेया छे, अने एज रिते, जे आपने वात करी तिया खास करीन रोटरी क्लब, एमने पन डॉक्टर्स तियां जे काम करे छे, एमना माटे N95 मास्क्स पन सरकार प्रोक्योर्मेंट तो करतीर होय छे, करे छे, पर्याप्त मात्रामा छे, पन आजे भावना थी सहिय प्रयास थी बधा संस्थाओनू पन एक योगदान आव्यू छे, आपन एनी कीमत कहीं कहीं कवधरे छे, तो ए रिते पन 330 जेटला नंग N95 मास्क पन जामनगर नी रोटरी क्लब और जामनगर मेन तरफ थी पन आपवामा आव्यू छे, तो आ रिते फरी आपने बधाने अ समझवानी छे, कि आ कोरूनानू संक्रमण जे छे धिरे धिरे वधे छे, पन एमां आपने वीफास ड्रियली आनदस्टाण आपने बधाय समझवानू छे कि आमा पानिक कर वानी जरूर नथी, एसी टका वस्तिने जारे आ संक्रमण थतू होई छे, इमने कोई लक्षन बिल आनु संक्रमान थतू होई छे, 80% of the people, एमा कोई एमने फरक पड़ नाथी पड़तू, हाँ, एमा पंदर टका एवा लोको छे के जे मने थोड़ूक थोड़ाक mild अथवा slightly severe एमा सिंप्टम्स आवे जेम के ताव वगेरा, अने dry cough, अने पची बीजी जे, अनी typical symptoms छे, अमुक केसेज में, एटिपिकल डाइरिया, mild डाइरिया बदू पड़ थतू होई छे, पड़ ए पर नॉर्मली बहु एजीली, सिंपल ट्रीप्मेंट थी, रिकावर थाई जता होई छे, वे तो आपने home isolation नी पड़ प्रावदान करी छे, लोको घर्मा पड़ रही शके समझावा मांगिये छे, पॉंचाडवा मांगिये छे, कि आ पांच टका वस्ती कोण छे, एवाज लोको छे, कि जेमने अन्य गंभीर बीमारीयों होई छे, तो एमने जेटलू आपने एक सुरक्षा कवच्ती, सुरक्षित विल्कुल प्रोटेक्ट करी ने राक्षू, एमन समझावा मांगिये छे, कि जे मोटी उमर ना लोको छे, सामानी रीते आपने साइट थी वधारे, अने एज रीते रिस्क फाक्टर वाड़ा, एकले जे बिल्कुल नानी उमर ना पांच वरस्ती ओचा कईये छे, पड़ा बनने अंक थोड़ाक आपना संजोगों मां, कि एम लोको थोड़ाक लोवर एमनी जो जारे स्थती होए, त्यारे स्वभाविक छे, कि साइट वर्ष ने हजी 50 वर्ष थी मोटी उमर अने 10 वर्ष थी पड़ नानी उमर ना जे लोकों छे, बालकों छे, आ बद्धा क्याटगरी मा आवे, एमने साच्वीलेवू जरूरी छे, एटले, आवा खास रिस्क फाक्टर, को मॉर्बिड वाला जे लोकों छे, एमने पण आपने इन्जूलेट करिये, घर नी अंदर एमनी खास तकेदारी राखिये, व्यवस्तित एमने समय से खोडाक मले, आखो दिवस हाइडरेट कर्मूपोतानी जातने, एटले, दर कल्ला के गरम तम तमतु पाणी एक बे गलास आपने पीए, एना थी पन आ वायरोल लोड आपना मान न आवे, एना माते पन इम्यूनिटी पन आपनी सरस्रे, एज रूरी छे, अन्ने एज रीते आपने घणा बदा, आयूश ना जे आपने वात करणी वक्ते वात करी छे नी, के गलग उकाड़ा, घर गत्तू पन, सिंपल उकाड़ा, सूट ना पाणी केरल राज्य मा दाकला तरीके बद्धाज लोको, सामान्य रीते पन दिवस भर आजे गरम पाणी एनी अंदर सूट नाखी ने पीता होय चे, आपने पना सिंपल वस्तू छे, करीज शके, आथवा का साम राखी ने हाद धोईये, एपन जरूरी चे, अने एज रीते बाहर जहिए, तो मास्क आपने बधा पहरी ने जहिए, बहुँ जरूरी चे, आवा ना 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 बाबतों नो आपने बधा ध्यान राखिये, तो चौकस आपना पूर्तु पन एक सरस, सुरक्षा कवच बनी जैशे, अने कोविड थी संक्रमित थता आपने पोतानी जात में, अने एज रीते आपनी आजू-बाजू जेटला लोकों चे, इमने पड़ संक्रमित थता बचा भी शक्ये, नमशकार. नमशकार, गुजरात में कल शाम के पांच बजे से आज शाम के पांच बजे तक, कुल 390 पॉजिटिव कोरोना के केसज आए हैं, इस समय के अरसे में, तेरा जितने लोगों का दुखद अफसान हुआ है, कि जिनको कोविड 2019 की प्राथमिक संक्रमन की वज़ह से उनकी मृत की हुई है, 11 ऐसे लोग हैं जिनको पहले से अन्य गंभीर बीमारी थी, जिसे हम को मॉर्बिड कंडिशन कहते हैं, और उनको इस संक्रमन के लगने से उनकी ये भी एक कारण रहा है उनकी दुखद अफसान के लिए, आज 163 जितने लोग दिस्चार्ज होके चले गए, अग जो रिकवरी रेट है, उसमें 300 चुमोतर प्रतिशत इसमें एक अच्छा खासा सुधारा हुआ है, बढ़ाई हुई है, ये बहुत अच्छी बात है, आज एक खास हम शेर करना चाते हैं कि हमारे राज्य के माननिया मुख्यमंत्री श्री विजयरूपानी साहब की खास एक अनुरोध रिक्वेस्ट हमारे ही देश के मानिया ग्रह प्रधान अमित शाह साब को एक कल दोपहर को की गई थी, कि दिली से अच्छे टॉप क्लास तजगनों को भेजा जाए, और वहां से हमारे मानिया ग्रुमंत्री श्री जो यूनियन हेल्थ मिनिस्टर है, उनकी तरफ के जो डिरेक्टर है, डॉक्टर अंदीद गुलेरिया और उनके साथ ये कोविड हॉस्पितल्स का जो बहुत ही उम्मदा काम करते हैं, वहां के निशनात हैं, इसे डॉक्टर मनीश सदूजा, सुलेजा, इन दोनों की टीम आज रात को ही गुजरात पहुंच रही है, एक स पूरे treatment protocols, वहां पर जो अंतरमार्खा की अव्यवस्था की है, वहां के doctors, paramedics, patients, interns, residents, इन सब के साथ इंटराक्ट करेंगे और उनके जो भी observations हैं, उनके कोई suggestions हैं, वो सब भी हमें देंगे और हम चाहते हैं, गुजरात सरकार एक-एक case अगर मृतिव हो रहा है तो उसको र करने की दिशा में बिलकुल प्रतिबाद हैं और कर रहे हैं, इस तरह से कल इसके बाद सरदार वल्लभाई पटेल हॉस्पिटल, SVP हॉस्पिटल की भी मुलाकात ली जाएगी, उसके बाद हमारे teams के साथ भी बात करेंगे और उसके अंत में मानिया CM साब की भी मुलाकात ले को हो रहा है, उन सब को एक incentive देने का भी एक बहुत महतनपूर्ण निर्णय सरकार ने लिया है, और इसमें 25,000 रुपे से लेके 15,000 और 10,000 रुपे तक medical officers, paramedics और खास करके class 4 के हमारे जो साथी करमचारी हैं, उन सब के लिए प्रावधान किया गया है, और आज ये भी कहें हैं, जिसे intensivists कहा जाता है, critical care specialists, उन सब की team ने आज विजिट की थी, civil hospital की अमारी जो campus में COVID hospital है, Dr. Ritesh Patel, Dr. Sandeep Vaghela, Dr. Faruk Meman, Dr. Kalpesh Shah, Dr. Manoj Singh ये Apollo से है, Dr. Maharshi Desai भी Apollo Hospital से है, Dr. Amit Patel, Dr. Pradeep Dhabi, Dr. Minesh Patel, Dr. Vipul Thakkar, Dr. Amit Prajapati, इन सब ने एक बहुत ही अच्छी भावना के साथ, हमारी वहां की जो team है, यानि कि Dr. Kamlesh Upadhyay, Dr. Trpati, Dr. Rajesh Solanki, Dr. Bhargav, Dr. Reema, Dr. Bhavna Ben, इन सब ने रोज आज जैसे आज इस teams ने rounds लिये हैं, सवेरे, शाम को, और ICU में continuously हमारी teams rounds लेती हैं, Dr. Shivani, Dr. Chitralekha Vora, Dr. Rakesh Joshi, Dr. Modi और Dr. Dr. Gajjar, इन सब के साथ चर्चा भी की हैं और वहां जो ICU में या BIPAP वगेरा में जो oxygen पर थे, ऐसे 9 patients को बिलकुल ward में लाने के लिए उन्होंने पूरी protocol oxygen saturation वगेरा देखके उनको shift करने का भी आज एक प्रयास और एक पहल की है, इस तरह से हम देखते हैं कि इनकी भी involvement से और और ही हमारे याँ जो teams काम कर रहे हैं उसमें और भी एक जुसा आया है और हम देखेंगे कि उत्रोतर इसमें और भी हमें फायदा मिलेगा, आज कुल जो positive cases हैं 7403 आज तक इतने हैं और जो stable patients हैं 5056, 500056, ventilator पर 26 जितने patients हैं, आज 4834 जितने tests किये गए हैं और कुल अभी तक एक लाख 5,383 tests हो चुके हैं आज इसके साथ ये भी एक अच्छे थोड़े success stories भी कहना चाहेंगे कि जामनगर के hospital में वहां के Dr. Malik Shah के नेतरत में वहीं के doctors ने मिलके एक पूरा PPE kit बनाया है जिसकी बिलकुल जो standards हैं उनकी जो technical specifications हैं बिलकुल उसमें थोड़ा भी कम नहीं ह बहुत ही अच्छी तरह से और इसे सरलता से पहन भी सकते हैं और उतार सकते हैं उसका भी जिसे डॉनिंग और डॉफिंग कहते हैं और वैसे ही वहां की टीम ने स्थानिक उनके microbiology लाब में पिछले कई हफतों में 1250 जितने liters of hand sanitizer भी बनाया है और इसी तरह से उस विस्तार म और वहां अलग-अलग जो व्यक्तियों हैं उन सब के द्वारा संस्थाओं के द्वारा भी यानि इस सब लड़ाई जो कोविड के साथ है इसमें हम सब मिलके इस तरह से अलग-अलग प्रयास करें प्रकल्प करें बहुत जरूरी है आज एक और अच्छी बात है कि जो स्ट जिसमें सबसे हाइस्ट परसेंट प्रतिशत जिसमें कोरोना के केसिस में बढ़ाई हुई है जादा हुआ है जिसमें हाइस्ट परसेंटेज ऑफ इंक्रीज इन कोरोना केसिस उसमें आज देखें तो एप्रिल 30 से में 6 तारिक के अरसे में सबसे जादा पंजाब, वेस्ट बेंगॉल, हर्याना, महराश्टरा जैसे राजियों में हुआ है, दो सो सत्रा प्रतीशत से इस तरह से इनका इंक्रीज हुआ है, लेकिन गुजरात अब इस काटगरी में नहीं है, हमारे यह जो इंक्रीज है वो अब घटने लगा है, पचास प्रतीशत जितनी इंक् प्रतीश्री विजयरूपानी साब के नितृत्व में, हमारे मानिया देप्यूटी सीएम नितिन भाई के पतेल साब के गाईरंस में, यह सभी के प्रयासों की वज़े से यह मुनासिब हुआ है, और हमारी डबलिंग रेट जो एक बहुत ही महत्वपूर्ण अंक है, वो भी अब बहुत उसमें एक सुधारा हुआ है, बारा दिन की डबलिंग रेट पर हम पहुँच गए हैं, तो इस तरह से यह सब इनपुट्स हैं, हम एक-एक अपने जितने भी सिटिजन्स हैं, सबसे नागरीकों से, सभी भायों मैनों से अनुरोत करेंगे, कि खास इस बीमारी स बिलकुल घबराने की, डरने की जरूरत नहीं है, बिलकुल हमें सावचेत रहना है, सवजाग रहना है, इसका संक्रमन धीरे-धीरे सब लोगों तक पहुंचता ही है, पहुंच सकता है, पहुंचने वाला है, जैसे पूरे विश्व में फैल गया है, और इसमें एक बहुत अच्छी तरह से दीरच से समझने वाली बात यह है, कि 80 प्रतिशत लोगों को, इसमें कोई भी लक्षन भी नहीं आने वाले है, उन्हें कुछ एसास भी नहीं होने वाला है, कि उन्हें यह हुआ है, तो इसमें there is no need to worry, लेकिन खास करके हमारे घरों में, जैसे हम कहते हैं, 15 प्रतिशत लोगों को कुछ mild या severe बुखार वगेरा आ सकता है, और 5 प्रतिशत ऐसे लोग और इसमें भी खास कौन ये लोग हैं, कि जिनकी वय 60 वरस से जादा है, 50 से भी अगर जादा है, बहुत अगर उनकी आरोग्य की परिस्तती कमजोर है, तो ऐसे लोग, और खास जो कोई किसी भी उमर के क्यों न हो, लेकिन अगर उनको कोई और भी अन्य गंभीर बीमारी है, किसी को बहुत high sugar है, blood pressure है, जो रोजाना, उनकी जो और भी conditions है, cancer, kidney का problem है, dialysis करना पड़ता है, तो इन सब को बिलकुल हमें protected रखना है, संक्रमान से दूर, घर के अंदर भी थोड बिलकुल एक stop कर सके, break लगा सके, तो इसमें आप सब को इस दिशा में काम करना है, लेकिन घबराने की बिलकुल जरूरत नहीं है, इस numbers को देखके चौकने की भी जरूरत नहीं है, हम जैसे जानते हैं, बाकी देशों में, हमारी ही जितनी आबादी है, क्योंकि इसमें से अनुरोद करेंगे कि अफवाय, misinformation, अक्सर, मीडिया में भी जो बहुत चौकावनारे numbers देख रहे हैं, उससे घबराने की जरूरत नहीं है, अगर देखा जाए तो हमारी गुजरात, राज्यक की जितनी ही आबादी, इटली, यॉरोप के जो इटली देश है, या फ्रांस है, उनकी है, इतनी ही प्रमान में वहाँ लोग रहते हैं, लेकिन वहाँ अगर देखा जाए, तो कुल जो केसे हैं, इतने ही दिनों में, जितने के हमारे यह हुए हैं, इसी टाइम फ्रेम में, जैसे इटली के अंदर, एक लाक बतिस हजार से उपरान जादा केसे हुए हैं फ्रांस में 93,790 जितने केसे हुए हैं, और हमारे यहां 7,000 जितने केसे हुए हैं, तो बाकी जो बहुत ही ऐसे जो विक्सित देश माने जाते हैं, अमेरिका के भी अन्यक कई प्रॉविंसे उन सब के मुकाबले भी हमारे यहां गुजरात में हमारी टीम्स इसमें काफी हैं कि जो एल्डरी लोग हैं, जो सीनियर सिटिजन्स हैं, उन सब को अगर हम अच्छे से इफाज़त करके रखें, तो जरूर हम इस लडाई में जीत सकते हैं, और खास सबसे अनुरोध है कि दिन दर्मियान बार बार हर घंटे हो सके तो गरम पानी हम लोग पीएं, इसमें खास जैसे केरल और अन्य राज्यों में किया जाता है, जिंजर, अद्रक अगर इसमें डालके उबालके गरम पानी पीएं, तो इससे भी हमारी रोग प्रतिकारक शक्ती बढ़ती है, इसी तरह से हर एक घंटे के बाद अगर हाथ धोने का भी सिंपल साधा साबुन और पान करें, सोशल डिस्टंसिंग फॉलो करें, और जितना हो सके, नूट्रिशियस यानि के पोशन युक्त, सिंपल, जो सरल तरीके से पचन हो सके, ऐसे आहार लें, और जैसे आयूश के अलग-अलग हमने आपको बताये हैं, प्रोफिलाक्टिक मेडिसंस, खास करके आर्सेनिकम आलबम पोटनसी 30, इसको अगर ले, तो इससे भी हम सब की रोग-प्रतिकारक शक्ती बढ़ती है, अथवा किसी को अगर आयूरवेद में ज्यादा जुकाव है, उसमें ज्यादा श्रद्धा है, तो हम समसम बटी नाम की जो गोली है, उसका भी सेवन कर सकते हैं, तो इस त Namaskar, between 5 p.m. yesterday and 5 p.m. this evening, we've had 390 positive cases of the coronavirus in Gujarat, we've had 13 people who have unfortunately died with COVID-19 as the primary cause of death, there have been 11 other unfortunate deaths where the patient already had a very serious comorbid condition and also contracted COVID-19. There have been 163 patients who have got discharged today, if we look at the recovery rates, there is a 374% increase in the recovery rates if we compare the recovery total number today of 1872, 1872 people who have got discharged today as against what it was in our own state on the 18th of April. So, more and more people are emerging victorious in their fight against COVID and going back home successfully after taking treatment. We also want to share today that at the request of our Honourable Chief Minister, Sri Vijaybhai Rupani, to the Honourable Union Home Minister, Sri Amit Bhai Shah, he has immediately responded. And tonight, a team of two top experts of the country in COVID care are arriving here, one is Dr. Randeep Guleria, he's the director of the topmost medical institution of the country, All India Institute of Medical Sciences. He's accompanied by Dr. Manish Suleja, who is again a great authority on these COVID hospitals and they will be visiting our COVID exclusive hospital at MediCity tomorrow from 9 in the morning, interacting with the doctors, their patients and other paramedical staff and also giving us their inputs, insights, their suggestions and also their observations would be shared with us. They will also visit the SVP hospital and interact with the teams there. Another important decision taken today is to give an incentive to all of our health functionaries, right from the medical experts, the medical consultants and senior doctors, all the way to the class 4 team members, part of our team, who are actually toiling day and night in the medical facilities and those of whom are directly exposed to the virus. And these amounts vary from 25,000 to 10,000 rupees. The details of it would be shared with all of you shortly. We have started an initiative, as you know, of some of the top private doctors also of Ahmedabad actually physically coming to our civil hospital, taking rounds there in all the wards, in the COVID wards, interacting, looking at the condition of the patients, giving their input suggestions and trying to see if how many more of these patients are. These patients can be quickly brought back and discharged and sent back home. So in this effort, in addition to these external experts who are coming, I'll just name them in a minute, our own doctors, such as Dr. Kamlesh Upadhyay, Dr. Tripathi, Dr. Rajesh Solanki, they've all had a meeting with these external experts today. And we've started doing some amazing work there. For example, in the ICU ward, as many as nine of the patients, it was attempted in the presence of these external intensivists on their advice. They were actually, for short periods of time, they were actually kept on room air. And a lot of them responded very well after checking their oxygen saturation and the protocols that are required. So these are likely to be shifted from the ICU to the normal wards in due course. So this process of actually ensuring that more and more patients recover in a very fast manner, in a very sustainable manner is being done. Today, in our hospital, we had rounds taken by some of our experts like Dr. Bhargav, Dr. Reema, Dr. Bhavna Ben from the anesthesia department. These are all anesthesiologists. Additionally, from the medicine side, Dr. Shivani, Dr. Chitralekha Vora, Dr. Rakesh Joshi, Dr. Modi and Dr. Gajar. These three are from the overall team of medical superintendents, assistant medical superintendents of the hospital, who are also taking regular rounds in the COVID hospital and doing their best. Today, if we looked at states with the highest percentage of increase in corona cases in the last six days, from April 30th to May 6th, we've had states like Punjab, who've had a 217% increase, to Tamil Nadu, which has a 107.8% increase, West Bengal, Haryana, Maharashtra. With all the concerted efforts of our entire teams under the leadership of our Chief Minister, Honorable Vijay Rupani Sahab, we are not in these top five states in this respect. And Gujarat has actually found that the growth in the number of positive cases in this period has been 50.7% and it has come down significantly. And also, this means that the doubling rate has become about 12 days, which is also a huge improvement with all the concerted efforts of all our people. Today, we also have some heartwarming success stories in our own Guru Gobind Singh Hospital at Jamnagar, which is a medical college as well. Under the leadership of Dr. Malik Shah, the paediatrics department, our teams there have taken the initiative of preparing PPE kits. Now, all across the world, in many countries, many parts of India, there's an acute scarcity and shortage of PPE kits. And it's a commendable effort by our own doctors to actually rise to the occasion and prepare these PPE kits locally without compromising on the technical specifications on the safety norms and standards. Further, they've also improvised and innovated on it to really make the process of donning it and doffing it, these PPE kits, very easy and quick. And it has also ensured that all the parameters, as I mentioned, are fulfilled. And the cost of it also has been very low, given that it is being done by all of them as a contributory effort to make this available for people. Additionally, many local organizations there, such as the Rotary Club and individuals too, have contributed very, very, in a very generous manner, giving us as many as 35,000 triple layer masks, 11,000 cloth masks, and then N95 masks as well. All these are available in absolutely abundant quantities with us in the government. But nevertheless, the spirit of giving something back to these government hospitals and giving it for these needy patients and also for the teams working there is very commendable. And we really want to express our gratitude to all these people. Similarly, the same GG hospital at Jamnagar, the team, the microbiology labs there, have produced as many as 1,250 liters of hand sanitizers. And this has been distributed to various government offices in and around Jamnagar as well as other parts of the state. So on this note, we want to again share with all of you that other countries such as Italy, France, which have a population comparable to that of Gujarat, we are also being as transparent, as honest with all our data. We want to be very open and we take pride in that. But in these countries, we found that the number of positive cases after the same number of days had elapsed as have elapsed in our case. The number of cases in Italy were about a lakh and 32,000 plus. France had 93,000 plus cases, whereas in Gujarat, we have had 7,403 cases. So this is to say that our teams, our people and all of you, each one of you, the citizens here are also contributing and we want all of you to put in even more efforts. And as has been requested time and again to all of you, you can download the Aarogya Setu app in your mobile phones. If through the day, if you can set an alarm and every hourly keep sipping and drinking a glass of hot water with ginger in it, it could be boiled. This really helps build your immunity, boost your immunity. Similarly, you can also take advantage of the Ayush medicines that the Ayush ministry has given, such as Sam Sam Bhatti. This is again giving phenomenal results in improving your immunity. Those of you who believe or have faith in homeopathy can take Arsenicum album of Potency 30, which is also shown to have really good effects in terms of boosting your immunity to be able to fight the COVID virus. Most of all, I think it's extremely important to have a very, very positive outlook, to be very cheerful, to have your dose of laughter. But don't panic, please. There's no need to be super afraid of things. But let's be positive. Let's be calm and let's be absolutely cautious and take all the precautions. Maintain social distancing. Wash our hands every hour and wear a mask. And ensure, most important, that our senior citizens at home in our families or anyone in our home who is less than 10 years of age, those who are comorbid, even pregnant women, that we really take a lot of care and ensure that they are not exposed to any outside infection. If we take care of this, we can really bring down our mortality. We also want to convey to all of you that this disease has spread to all the countries of the world and it is going to spread to different parts of the state, to different people. And we must remember that over 80% of the people who contract this disease are going to be absolutely asymptomatic and not even know that they have contracted the disease. But the remaining 15% could have mild and slightly severe symptoms. They may have fever and need some hospitalization and some symptomatic treatment and certain treatment as prescribed in the protocol. But it's the 5%, approximately 5% of people that you have to be very careful about. And this is the category we just referred to. Elderly people, people with other underlying conditions of illness. If we are really able to insulate them, ring-fence them and ensure that their immunity is also improved, that they are really not exposed to any infection, we would really go a long way in winning this battle against the coronavirus. Thank you. We'll see you next time. Thank you. Take care. Take care. Take care. Take care. Take care. झाल झाल